पूरी दुनिया के साथ साथ भारत में भी कोरोना वायरस के मामले लगातार बढ़ रहे हैं। इसके कारण अस्पताल में भर्ती होने वाले मरीजों की संख्या में इजाफा हो रहा है। कोरोना वायरस के कारण गंभीर रूप से बीमार हुए मरीजों को सांस लेने के लिए वेंटिलेटर की ज़रूरत पड़ती है। ये वेंटिलेटर क्या होता है, आइए जानते हैं। वेंटिलेटर एक ऐसी मशीन होती है जो तब काम आती है जब मरीज़ खुद से सांस नहीं ले पाता है। वेंटिलेटर में ऑक्सीजन का इस्तेमाल होता है। ये ऑक्सीजन के साथ साथ दूसरी गैसों को मिलाकर निश्चित मात्रा में मरीज़ के फेफड़ों तक हवा पहुंचाता है। कोरोना वायरस के मरीजों को निमोनिया होता है। वायरस के शरीर में जाने के बाद मरीज़ को सांस लेने में तकलीफ़ होती है, जिससे ब्रोंकियोल्स बोला जाता है। इससे सांस लेते समय फेफड़ों और सभी नसों में जलन होती है, जहाँ से हवा गुजरती है। कई बार हालात बहुत ज़्यादा ख़राब हो जाते हैं, मरीज़ सांस भी नहीं ले पाता है और न ही सांस छोड़ पाता है। ऐसी स्थिति में संक्रमित व्यक्ति के लिए वेंटिलेटर की आवश्यकता होती है। अलग अलग मोड हवा देने के लिए अलग अलग प्रकार के वेंटिलेटर आते हैं। इन्हें मोटे तौर पर तीन भागों में बांटा जा सकता है: पिस्टन वेंटिलेटर, टरबाइन वेंटिलेटर और एक्सटर्नल एयर ड्रिवन वेंटिलेटर। जानकारों का कहना है कि कोरोना वायरस से गंभीर रूप से मरीजों के लिए एक्सटर्नल एयर ड्रिवन वेंटिलेटर सबसे उपयुक्त होता है। ऐसे मरीजों के लिए टरबाइन वेंटिलेटर भी काम में लाए जा सकते हैं, लेकिन ये कम प्रभावी होते हैं। जानकारों के मुताबिक कोरोना संक्रमित मरीजों के फेफड़े अपेक्षाकृत कठोर हो जाते हैं और हवा गुजारने के लिए नसें सूज जाती है, इसीलिए उनको ज़्यादा प्रेशर व तेज़ बहाव की हवा की आवश्यकता होती है। सेंसर प्रेशर को मॉनिटर कंट्रोल करने के लिए सही मात्रा में ऑक्सीजन देने के लिए सेंसर यूज़ होता है। इसमें एक डिस्प्ले होती है, अलग अलग मापदंडों पर नज़र रखने के लिए एलसीडी मॉनिटर जैसी डिस्प्ले। सोलेनॉइड वाल्व ये हवा की दिशा और बहाव नियंत्रित करती है। इसके अलावा वेंटिलेटर में ट्यूबिंग और प्रेशर रेगुलेटर, फेफड़ों में हवा देने के लिए निकालने के लिए इंस्पिरेटरी और expiratory valve, software, printed circuit board और टरबाइन अथवा बॉयलर की आवश्यकताएँ होती है। सरकारी अस्पताल में कुल 14,220 आईसीयू वेंटिलेटर है। इसके अलावा सरकारी और प्राइवेट अस्पतालों में कोरोना मरीजों के लिए 6000 वेंटिलेटर का इस्तेमाल किया गया है। भारत के कुल वेंटिलेटर में से केवल 10 प्रतिशत ही स्वदेश निर्मित है। भारत में महामारी को देखते हुए रेलवे और कार निर्माता कंपनी मारुति सुजुकी भी वेंटिलेटर निर्माण में जुटी है।
वेंटिलेटर एक ऐसी मशीन है जो मरीज़ की सांस लेने में मदद करती है, जो स्वयं किसी कारण से सांस नहीं ले पाते। इसकी कई अन्य नाम भी हैं, ब्रीदिंग मशीन या रेस्पिरेटर या मैकेनिकल वेंटिलेटर इत्यादि। अधिकांश रोगियों को गंभीर बीमारी के कारण वेंटिलेटर की आवश्यकता होती है। इसके इस्तेमाल के लिए आईसीयू में देखभाल की जाती है और लोगों को लंबे समय तक वेंटिलेटर की आवश्यकताएँ होती है। इसकी देखभाल अस्पताल के नियमित यूनिट, पुनर्वास सुविधा या घर घर की में की जा सकती है। वेंटिलेटर एक ऐसी मशीन है जो रोगों को सांस लेने में मदद करती है और रोगी सही हो सकता है। इसके लिए मुँह, नाक या गले में एक छोटे से कट के माध्यम से एक ट्यूब सांस नली में डाली जाती है। इसे मैकेनिकल वेंटिलेशन भी कहा जा सकता है। यह जीवन के सहायता उपचार है। मैकेनिकल वेंटिलेशन की ज़रूरत तब पड़ती है जब रोगी प्राकृतिक तरीके से अपने आप सांस लेने में सक्षम नहीं होता है। फेफड़ों में ऑक्सीजन भेजी जाती है।